आज मेरे एक दोस्त ने घजल बेजी है और कहा था कि आब इसको पढ़ लें आईए देखते हैं इन्होंने लिखा क्या है हम मर गए तो सब को दफनाने की फिकर होगी हम मर गए तो सब को दफनाने की फिकर होगी किसी को कबर की तो किसी को ले जाने की फिकर होगी मेरा नाम पुकारा जाएगा मस्जिद के मिनारों में मेरा नाम पुकारा जाएगा मस्जिद के मिनारों में कही देर न हो जाए जनाजे के फिकर होगी पहले रोते थे मेरे मरने के अफसोस में हम चले गए तो उनको खाने की फिकर होगी जुही शाम होगी परेशानी बढ़ जाएगी कितने महमान आगए सुलाने की फिकर होगी फिके चावल बनाएंगे सब गूस बनाएंगे फिके चावल बनाएंगे सब गोश्ट बनाएंगे सब को ब्रादरी में इज़द बनाने की फिकर होगी दोस्त बात में दम है वाके में सही कहा है लेकिन मैं आपको ये बता दूँ कि आपको इतना दुखी होने के कोई जूरत नहीं है ये दुनिया बहुत बड़ी है यहां पे आपको बहुत मवाके मिल जाएंगे और इतने दुखी होकर आपने ये बेजा है मुझे इस बात का दुख है सच बता रहा हूँ आप जैसे बड़े दिल वालों को इतना अफसोस इतना दुखी नहीं होना चाहिए बात तुझ सही है बट काम होना चाहिए किसी कना मुझे जैंगे